नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टोपिक है कि एटल इंटरनेट STB का ये रिमोट है ये काम नहीं कर रहा है बोक्स के साथ इसका कोई भी की काम नहीं करता चैनल चेंज करने का 1,2,3,4 नुमेरिक की भी काम नहीं करते हैं तो हम कोई भी बटन प्रेस करत हैं तो रिमोट का LED भी गलो नहीं करता और ना ये STB के साथ काम करता है तो आज की वीडियो में हम इसी रिमोट के फोल्ट को ठीक करेंगे और रिमोट को फिर से दुबारा चलाएंगे तो चलिए आज मैं आपको इस वीडियो में यहीं करके दिखाता हूं तो इसके लिए सबसे पहले इसका जो पहले इसमें होता क्या है कि आपका ये कोई भी आप क्रीब की प्रेस करोगे ना तो इंडिकेटर गलो नहीं करेगा कोई भी ठीक है तो अगर आपने इसको LED के साथ पेर कर रखा है तो आप जैसे AV या जो Mute की है ये दुबाने पे LED के साथ काम करें मतलब इंडिकेटर फ्लेश होगा ये देखिए वोल्यम अपडाउन ये इदर वाला बाकी हिस्सा इसका काम नहीं करेगा जो एरिया हमने इसका LED के साथ पेर कर रखा है वो ही काम करेगा बाकी ये इसका जो STB के साथ वर्क करता है वो काम नहीं करेगा तो इसको ठीक करने के लिए जो सबसे पहला स्टैप आपने करना है बैक की और ये ओप्शन की इन दोनों को continue प्रेस करके रखेंगे थोड़ी देर दबाने के बाद ये remote flash होगा ऐसे और उसके बाद बंद हो जागा तब आपको इसने छोड़ देना है और जो काम आपने अब करना है वो ये home की है ठीक है ये ऐसे उपर करके आपने इसको नहीं दबाना तो मैं पहले ये आपको home की दिखा देता हूँ ये वाली home की है तो इसको आपने छे सेकंड तक दबा के रखना है ध्यान ये करना है तो जब आपको जब आप इसको दबाएंगे ना तो STB के आगे कर लें ऐसे ठीक है तो STB के आगे करके देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ ठीक है तो अब ये इसका home की मैं रिमोट के STB के आगे करके दबा रहा हूँ ठोड़ी देर दबाने के बाद ये देखिए रिमोट का इंडिकेटर गलो करेगा चे सेक्न दबा के रखना है और फिर छोड़ देना है तो रिमोट कंट्रोल फाउंड और रिमोट execution इसी वार्निंग दिखा के आपका रिमोर्ट कंट्रोल सही हो जाएगा और आपके STB के साथ कनेक्ट हो जाएगा तो दोस्तों आज की वीडियो में बस यही था next video में फिर मिलते हैं bye bye मुझे आशा है कि आपका remote अगर खराब हो चुका है तो अब सही से काम करने लग गया होगा तो bye bye friends next video में फिर मिलते हैं